कि अधिन वेल्कम बैक टो माइ यूटी चैनल इस्टेडियों टारवी इस वीडियों में बात करेंगे एस एसडी स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस गवारे में इस्टॉपिंग साइड डिस्टेंस है क्या एक कोई वेहिकल है अब वेहिकल में जो ड्राइवर है वो शक्षन को जब सीन किया तो उसकी कम मिनिमम डिस्टेंस पर कम से कम दूरी पर वेहिकल को सेडली स्टॉप कर लेता है तो यह जब प्रोसेस है इसको हम बोलते हैं स्टॉपिंग साइट इसका हम लिखे है बना किसी को लेजन के वह सेफली स्टॉप कर लेता है यह हमारी कोई वहिकल है वहिकल ए है इसमें जो ड्राइबर है और स्टॉप्स्ट्रक्शन को सीन किया कुछ दूरी पे किहां यह और श्टॉप्स्टन है फिर प्राद इपलाई किया हम ब्रेइक एपलाई कर साथ एंड प्रोसेस से हमारा SSD है, note हमारा यह है, IRC के according, जो height of driver eyes level है, वो हमारी है, 1.2 meter, उसी प्रकाट से और section के जो height है, IRC के according, Indian road congress के according, है 0.15 meter, यह ही देखते है, SSD equal to होता है, यह D1, D1 plus D2, SSD को तो हो जागा, D1 plus D2, जो हमारा D1 है, वो हमारा है lag distance, and D2 जो हमारा है, वो हमारा है breaking distance, लेकिंगे lag distance क्या है, distance covered by the vehicle, लिए total reaction time to zone है, lag distance, distance, जो हमारा total reaction time है, वो पीव theory के according होता है, पीव theory क्या है, E से perception, I से intellection, E से emotion, V से volition, यह जो हमारा reaction total time है, वो 2.5 seconds, यह हमारा पीव theory होना चाहिए, जो हमारा perception है, वो क्या है, वो obstruction को scene करता है driver, फिर उसके बाद intellection क्या है, उसको समझता है क्या यह और शक्रक्षण है, उसके बाद, और शक्रक्षण को देखने को बाद किस प्रकार का emotion को रुख रहा है, यह हमारा emotion हो जाए, is equal to velocity into time, velocity दो represent करते है, time reaction, टी आर है, जो हमारा 2.5 होता है, Q3W, तो light distance equal to V into TR, इसको हम, इसका unit होता है, m meter, उसकी परकार से जो हमारा breaking distance है, breaking distance क्या है, application of break, इसका जो formula होता है, D2, होता है V square upon 2GF, F क्या है, हमारा coefficient of friction है, जो की 0.35 plus 0.40 होता है, V क्या है, speed of vehicle है, जो meter per second होता है, अगर SSD का formula हम, meter per second में निकालते हैं, तो क्या निकलता है, और SSD का formula हम, kilometer per second में निकालते हैं, तो क्या निकलता है, SSD is equal to हो जाएगा, D1 plus D2, D1 plus D2, D1 हमारा है क्या, lag distance, distance, plus V हमारा है, breaking distance, तो जो lag distance है, VTR plus V square upon 2GF, V हमारा अगर meter per second में है, तो यह हमारा formula निकल जाएगा, अगर हमारा kilometer per hour में है, तो हमारा formula निकलेगा, SSD equal to 0.278 Vr plus V square upon 254F, so friends, यह हमारा है, Structural Side Distance, अब हम देखेंगे OSD, इसके अगले video हम देखेंगे OSD, Overtaken Side Distance, आप लोग उसे मिलेंगे अगले video में, तब के लिए नमस आथ, बाइवाल चाहेंग, अब यह video हम लोग मिलेंगे, एक new topic, जो highways related है, उसमें हम बात करेंगे OSD, Overtaken Side Distance, उसका formula क्या है, किस प्रकार से representation है, उसको लेखेंगे, कि what's the definition, इस प्रकार से Overtake करती है, उसके बाद मिलेंगे अगले video, तब तक कि नमस्कार, बाइवाल चाहेंगे,